नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Pakistan media ने US election को लेकर काफ़ी कवरेज की है और इसमें भारत को जोड़ा है। आपको पता होगा भारत को क्यों जोड़ा है, क्योंकि भारत और यूएस के रिलेशनशिप जो है Pakistan media डिस्कस कर रहा है कि यूएस में नए प्रेसिडेंट आएंगे तो उसके बाद भारत यूएस रिलेशनशिप में क्या फ़र्क पड़ेगा। ऐसा Pakistan media का दावा है कि भारत और यूएस रिलेशनशिप में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, भारत के रिलेशनशिप जैसे यूएस के साथ है वैसे ही रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो की ओर बढ़ते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फिर वीडियो के बारे में आखिरी में।
में वोट ज़्यादा हैं। कितने शहर हैं जिन्हें वोट बाद में गिने गए हैं। हाँ, मैंने कहते हैं मुफस्सल, यानी कस्बात कस्बात या देहाती इलाके, उसके बाद में गिने, उसके पहले गिने गए।
जी।
ये Pakistan की तरह।
हम्म। लेकिन लेकिन हारून साहब, अगर दोनों में से हम किसी का अनाउंस नहीं कर रहे हैं ना कह रहे हैं, जो चीज़ें सामने आ रही, दोनों में से कोई भी जीतता है तो उसकी पॉलिसी क्या होगी? ट्रंप को हमने चार साल देखा, मगर कहा जा रहा है कि उन्होंने भी अपना एजेंडा वाज़ेह नहीं किया। जो बाइडन की पोजीशन और उनका माजी सबके सामने है, उनकी पार्टी पॉलिसी।
जो बाइडन की पोजीशन चीन के मामले में वही होगी, कंटेनमेंट की इंडिया से मिलके, मगर मोदी को एम्बेरसमेंट का सामना पड़ेगा क्योंकि डेमोक्रेटिक पार्टी इंसानी हकूक़ पर सेंसिटिव है।
हम्म।
उसने बात कर दी है कश्मीर की भी और इंडियन मुसलमानों के साथ जो हो रहा है उसकी भी कर दिया, अकलीतों के साथ सलूक की भी।
जी। हम्म।
चीन के साथ पॉलिसी वही रहेगी, लहजा शाइस्ता रहेगा।
ठीक है।
ईरान के साथ बहाली हो सकती है ताल्लुकात की, और इतनी हो सकती है कि जो अरबों के लिए मतलब जो तवक्को जिसकी अरबों का नहीं है, मसलन वो डरे हुए, सबसे ज़्यादा तो मोहम्मद बिन सलमान डरे हुए हैं।
मुसलमान डरे हुए हैं। हम्म।
आज उन्होंने तुर्की के ज़लज़ला ज़दगान के लिए काफ़ी बड़ी रकम भेजी है, जस्चर दिया है कि भाई तुर्कों के साथ ही मामला ठीक करो।
हमारे बेहतर होने चाहिए, हाँ।
ज़ाती ताल्लुकात उनके बहुत अच्छे थे कुशनर से, और इससे इन्वेस्टमेंट भी बाज़ इत्तलात है कि उन्होंने की ट्रंप के हक़ में।
हम्म।
जो बाइडन Pakistan के हक़ में, वो देखिए, वो फौरी तौर पे तो वो ट्रंप हमारे लिए बेहतर था कि अफगानिस्तान से निकल जाते, ये ज़रा ज़रा स्लो होगा, लेकिन मैंने काफ़ी गौर कर लिया, ये प्रोसेस रिवर्स नहीं हो सकता।
निकल जाते, कोई पीस अमल होता।
अच्छा, कश्मीर के हक़ में वो बेहतर होगा और जो बाइडन उतना प्रेशर नहीं डालेगा मुस्लिम करने के लिए, Pakistan को काफ़ी वक्त मिलेगा।
ठीक है।
और जो बाइडन बहुत Pakistan आया, जब कैरी लूगर बिल में मतलब वो शामिल था, एक दिन उसके साथ मुलाकात होनी थी, एम्बेसडर्स को बुलाया इमरान खान ने, एक उसके दोस्त है राशिद खान, उसे बुलाया और मुझे बुलाया।
अच्छा।
एम्बेसडर से और जो बाइडन को भी आना था, जो बाइडन लेट हो गए तो मुलाकात होते होते उनसे रह गई। तो बड़ी अच्छी फार्म में था, उसने गुफ्तगू की। उस वक्त उसकी बात कम सुनी जाती थी, लेकिन फार्म में था, कई कई दफ़ा बड़े फार्म में था।
हम्म।
तो जो बाइडन बहुत दफ़ा Pakistan आ चुके हैं, उन्हें हिलाल इम्तियाज़ दिया जा चुका है, वो जानते हैं अमेरिका में डेमोक्रेट्स बुनियादी तौर पर Pakistan के ख़िलाफ़ समझे जाते हैं ज़्यादा, लेकिन इश्यूज अब ऐसे हैं, ह्यूमन राइट्स, ज़रूरत Pakistan की आ पड़ी है।
जी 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 जी।
ज़रूरत में क्या कहते हैं, गधे को भी बाप बनाते हैं। Pakistan गधा तो नहीं है, Pakistan 22 करोड़ इंसानों का मुल्क है, एटमी दुनिया की बेहतरीन अफवाज में से एक फ़ौज है, एटम बम है, मिज़ाइल है, और वो फ़ौज है जिसके लोग जान हथेली पर रखते हैं
एटमी कुव्वत है। हम्म। इस मुल्क के लिए, इसकी हिफाजत के लिए।
ठीक है, और एक ज़िंदा कौम है अपनी सारी हमाकतों के बावजूद।
बिल्कुल।
ठीक है।
चलिए, आपने ज़िंदा कौम का, मुझे ब्रेक पर जाना है। ये ज़िंदा कौम कैसी है जो हमारे किसानों के साथ कैसा सलूक करती है, यहाँ की अशराफिया, यहाँ के हुक्मरान, इससे मुतालिक मैं तफसील से बात करूँगी। Stay with us. Break के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। हारून साहब, किसानों के साथ जो हुआ वो उसके ऊपर तो बात होगी, मगर एक सवाल रशियन प्रेसिडेंट से मुतालिक जो बातें सामने आ रही हैं कि हो सकता है जनवरी तक वो अहदा छोड़ दें, Pakistan या फिर ख़ित्ते के लिए इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है?
नहीं, वो तो देखिए हमारा जो भी मामला है वो उसके साथ पर्सनल तो नहीं है, और ये एक क्या सारा ही है कि हो सकता है छोड़ दे, क्या अगर उसकी सेहत ठीक है, हादसे तो होते रहते हैं।
जी। मुमकिनात में है।
अब को देखिए ना, कुछ सेहत के बारे में इंटेलिजेंस एजेंसियां बाज़ का सही प्रेडिक्ट कर देती हैं और डिप्लोमेटिक्स जो सर्कल्स हैं वो प्रेडिक्ट कर देते हैं।
हम्म।
पर रूस की ये शदीद मजबूरी के सिवा या मौत के सिवा वहाँ कोई इख्तदार नहीं छोड़ता।
सही।
रूस जो है वो अब तो चीन में भी उन्होंने इसको ताउमरी कर दिया, और कम्युनिस्ट मुल्कों में हुकूमत नहीं कोई छोड़ता था। वो तो जमहूरियत में एक खूबी तो है ना कि भाई एक मुकर्रर मुद्दत है, उसके बाद इलेक्शन होंगे।
हम्म।
जो अच्छी जमहूरियत है उसमें फेयर इलेक्शन होंगे। और बेहतरीन तो ये है कि भाई दो दफ़ा कोई आदमी सदर बन सकता है या दो दफ़ा वज़ीर आज़म बन सकता है। बेस्ट तो तरीका यही है, चूँकि वो एक्सेप्शनल लोग जो हैं वो तो रेयर होते हैं।
जी।
अब ये जो बहुत खुश हैं तुर्क भी और आलम इस्लाम भी उर्दवान पे या उर्दगान जो भी नाम लें, तलफ़ुज़ तो, लेकिन वो जाएगा तो देखो इतना बड़ा खला पैदा हो जाएगा, तो ये कोई निज़ाम तो नहीं है।
और मोस्टली कहा जाता है प्रोनाउंसिएशन में।
मगर ये रूस के साथ देखिए ना, ज़रूर कौमों के तल्लुकात ज़रूरतों पे मुनहसिर होते हैं। हमारी उनकी दुश्मनी थी सोवियत यूनियन।
ठीक।
दोस्तों आपने वीडियो देखा, वीडियो देखकर आपको क्लियरली पता चल गया होगा Pakistani media की भारत को लेकर क्या राय है। अगर US में जो प्रेसिडेंट नया आता है जो बाइडन, उसको लेकर Pakistani media ने क्लियर कर दिया कि भारत को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। भारत एक बड़ी इकनॉमी है, भारत एक बड़ा मार्केट है, भारत अमेरिका के रिलेशनशिप वैसे के वैसे रहेंगे जैसे अभी है। और Pakistani media ने यह भी दावा किया है कि जो बाइडन कश्मीर को लेकर Pakistan के साथ कुछ करेंगे, ऐसा पाकिस्तानी पत्रकार हारून रशीद का दावा है। लेकिन मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ होने वाला है। हालांकि जो बाइडन की हिस्ट्री है, उन्होंने कश्मीर के बारे में कुछ कमेंट किए हैं और हिंदुस्तान के बारे में भी कुछ उन्होंने प्रीवियसली कमेंट किए हैं। तो अब देखते हैं आगे क्या होता है। अभी तो 20 जनवरी तक ऐसा कुछ अभी प्रेसिडेंट चेंज हो नहीं रहे, 20 जनवरी तक डोनाल्ड ट्रंप ही रहेंगे। आपको भी पता है कि लगभग लगभग रिजल्ट सामने आ चुके हैं और डोनाल्ड ट्रंप का जाना भी लगभग तय है। प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, डोनाल्ड ट्रंप के जाने के बाद जो यूएस में नए प्रेसिडेंट आने वाले हैं, भारत को उनसे कोई दिक्कत है या नहीं? कमेंट में अपने सुझाव जरूर दें।